हाँ जी, जय हिंद साथियों। दोस्तों आज अपने बात करेंगे पोटैटो के बारे में, पोटैटो के सीड प्रोडक्शन के बारे में। देखिए आपके सामने TRUE POTATO SEED है और SEED PLOT TECHNIC है। देखिए आलू के अंदर सबसे बड़ी समस्या आती है बीज की। किसकी समस्या आती है दोस्तों? बीज की सबसे बड़ी समस्या आती है कि आलू की जब अपने बुआई करते हैं तो बुआई कंदों के द्वारा करते हैं और जो कंद है वो उच्च क्वालिटी के अपने को मिल नहीं पाते, वायरस मुक्त जो बीज है वो अपने को मिल नहीं पाता। सबसे बड़ी समस्या ये आती है। तो आलू के बारे में काफी बार EXAM में ये टर्म्स आप देखते हो, एक तो TRUE POTATO SEED और SEED PLOT TECHNIC. तो सबसे पहले देखते हैं है क्या ये दोनों। तो इससे पहले आप समझते हैं सीड प्रोडक्शन को। किससे, किसको समझेंगे? सीड प्रोडक्शन को। देखिए आलू के अंदर जो सीड प्रोडक्शन होता है वो कैसे होता है। देखो भाई, जब अपने आलू की बुआई करते हैं तो वो किसके द्वारा करते हैं? अपने कंदों के द्वारा बुआई करते हैं। कंद काम में लेते हैं, यानी कि कंद को बोल सकते हो आप ट्यूबर काम में लेते हो कि जो ट्यूबर है उसको आप काम में लेते हो। और वो ट्यूबर कैसे होने चाहिए? गुणवत्ता युक्त ट्यूबर होने चाहिए। गुणवत्ता युक्त क्या, क्या होने चाहिए? आपके ट्यूबर होने चाहिए, वायरस मुक्त होने चाहिए। क्योंकि जो आलू का बीज है वो बहुत कम बेस्ट क्वालिटी का बीज मिल पाता है। इसका रीजन ये है कि आलू के अंदर वायरस के द्वारा होने वाली बीमारियां होती है जो किसके द्वारा फैलती है ये भी थोड़ा सा मेंशन करें, एफिड के द्वारा फैलती है। तो देखिए सीड प्रोडक्शन कैसे करते हैं। सीड प्रोडक्शन जो किया जाता है ये आपके ज्यादातर जो हिमाचल प्रदेश का क्षेत्र है, हिमाचल प्रदेश का जो हिमालय क्षेत्र है या जो पहाड़ी क्षेत्र है उस क्षेत्र को चुना जाता है। यानी कि जो हिमालय है हिमाचल प्रदेश का या जो पहाड़ी क्षेत्र है, ये आपके समुद्र तल से इसकी ऊंचाई है 2500 मीटर तक। कितनी ऊंचाई है दोस्तों? 2500 मीटर तक। यहां जो अपने सीड प्रोडक्शन करते हैं तो एफिड का प्रकोप बहुत कम देखा जाता है। क्यों? क्यों देखा जाता है कि ये समुद्र तल से इसकी ऊंचाई कितनी है, तो मैदानी भागों की तुलना में यहां जो सीड प्रोडक्शन होता है ये बहुत बेस्ट होता है। क्लियर? तो आप एक बात तो आपको कंफर्म होगी होगी कि आलू का जो सीड प्रोडक्शन किया जाता है वो किन क्षेत्रों में किया जाता है? हिमाचल प्रदेश या हिमालय जो क्षेत्र है, पहाड़ी जो क्षेत्र है उत्तरी भारत का, उन क्षेत्रों के अंदर अपने क्या करते हैं? सीड प्रोडक्शन करते हैं जी। क्लियर? एफिड का प्रकोप यहां बहुत कम होता है इसकी वजह से। अब दूसरी बात करते हैं, आपके यहां एक रिसर्च सेंटर भी बनाया गया जिसको आप CPRI बोल देते हो, central potato research institute. Central potato research institute ये कहां पड़ता है आपका? कुफरी शिमला के अंदर पड़ता है। कहां पड़ता है दोस्तों? कुफरी शिमला के अंदर पड़ता है। तो जितनी भी आलू के ऊपर रिसर्च होती है वो यहीं पर होती है। और जितने भी आप आलू की वैरायटियां देखते हो, क्लियर, आलू की जो वैरायटियां देखते हो उनके आगे कौन सा वर्ड जुड़ा होता है? कुफरी वर्ड जुड़ा होता है। तो आपने सीड प्रोडक्शन देख लिया। आलू का जो बीज होता है वो कंद ही होते हैं। एक्चुअल क्या होते हैं? कंद ही होते हैं। और ये टर्म क्यों देखी जाती है कि गुणवत्ता युक्त बीज अपने को मिलता नहीं है, एफिड का प्रकोप ज्यादा होता है तो वायरस जनित बीज ज्यादा मिलता है अपने को, बेस्ट बीज अपने को मिल नहीं पाता है। क्लियर? तो देखिए अपने अपने वाली टर्म पे चलते हैं। देखो भी टर्म है आपके सामने TRUE POTATO SEED. देखो TRUE POTATO SEED को जो विकसित करने वाला साइंटिस्ट था वो था रामानुजन। कौन था जी? रामानुजन। हाँ जी, TRUE POTATO SEED को जो विकसित करने वाला साइंटिस्ट था ये था जी रामानुजन। अब TRUE POTATO SEED है क्या वो देखिए। देखो जी ट्रू पोटैटो यानी कि वास्तविक बीज, इसको भी समझिए वास्तविक बीज क्या है। देखो भी अपने आलू का जो बीज काम में लेते हैं वो लेते हैं आप कंद, और कंद क्या है? पौधे का एक वानस्पतिक भाग ही है। क्या है? वानस्पतिक भाग है। और अगर अपने बीज की डेफिनेशन देखें AGRICULTURE के हिसाब से, अगर बीज की डेफिनेशन देखते हैं, AGRICULTURE के हिसाब से अगर अपने बीज की डेफिनेशन देखते हैं तो पौधे का कोई भी वानस्पतिक भाग, पौधे का कोई भी वानस्पतिक भाग, वानस्पतिक भाग जो अपने समान नया पौधा उत्पन्न कर सके, जो अपने समान नया पौधा उत्पन्न कर सके, उत्पन्न कर सके, वो ही क्या कहलाता है? बीज कहलाता है। वो कोई भी हो सकता है वानस्पतिक भाग, वो जड़ हो सकती है, वो तना हो सकता है, या क्या हो सकती है, पत्ती हो सकती है। तो अपने जो आलू के अंदर काम में लेते हैं वो कंद लेते हैं, यानी कि पूरा का पूरा जो आलू है, या तो ये पूरा का पूरा आलू काम में लेते हैं, या इसके क्या कर लेते हैं, ऐसे छोटे छोटे टुकड़े करके वो अपने बुआई के रूप में काम में लेते हैं। ये तो है बीज, ठीक है। अगर अपने <clears throat> बोटनी के हिसाब से या जीव विज्ञान के हिसाब से अपने डेफिनेशन देखें तो पुष्प का जो परिपक्व बीजांड होता है, पुष्प का परिपक्व जो बीजांड होता है वो क्या कहलाता है दोस्तों? वो ही बीज आपका कहलाता है। पुष्प का परिपक्व बीजांड ही क्या कहलाता है? बोटनी की दृष्टि से बीज कहलाता है। और AGRICULTURE के पॉइंट ऑफ व्यू से देखें तो पौधे का कोई भी वानस्पतिक भाग जो अपने समान नया पौधा उत्पन्न कर सके उसको अपने क्या बोल देते हैं? सीड बोल देते हैं। क्लियर? यहां तक मामला आपका क्लियर हो गया। भी बीज किसको बोल देते हैं और बोटनी के हिसाब से क्या है और AGRICULTURE के हिसाब से सीड क्या है। क्लियर मामला। अब देखो TRUE POTATO SEED, वास्तविक बीज क्या है? वास्तविक बीज क्या है? भी वास्तविक बीज तो यही है, परिपक्व बीजांड ही है। अभी वास्तविक बीज तो रियल सीड किसको बोलेंगे? इसको बोलेंगे जो परिपक्व बीजांड है। और अपने आलू के अंदर कौन सा काम में लेते हैं? कंद काम में लेते हैं। तो इसमें कुछ समस्याएं आती है कंद के अंदर। कंद की बुआई करते हैं, एक तो इसकी बहुत ज्यादा मात्रा की अपने को आवश्यकता होती है। क्लियर?
बीज की मात्रा की बहुत ज्यादा आवश्यकता होती है, 20 से 25 क्विंटल बीज आपको चाहिए प्रति हेक्टेयर। मामला दूसरा, ट्रांसपोर्ट में सबसे बड़ी समस्या आती है, ट्रांसपोर्ट में सबसे बड़ी समस्या आती है, भंडारण में सबसे बड़ी समस्या आती है। भी इतने बड़े बीज को भंडारण करना है, कंदों को भंडारण करना है तो खर्चा तो लगता ही है उसका, ठीक है। तो 20 से 25 क्विंटल प्रति हेक्टेयर बीज चाहिए अपने, अगर जब कंद काम में लेते हैं, ट्रांसपोर्ट में, भंडारण में। दूसरा, जब भी आप कंद काम में लेते हो तो वायरस जनित बीज आने की ज्यादा संभावना रहती है। क्लियर? इन सबको देखते हुए एक रामानुजन जो साइंटिस्ट है, इन्होंने TRUE POTATO यानी कि वास्तविक जो बीज है वो विकसित किया है। वास्तविक बीज जो है वो विकसित किया है, यानी कि ये बीज कौन सा है, ये लैंगिक जनन से विकसित बीज है, लैंगिक जनन से विकसित बीज है। यहां तक मामला आपके शायद क्लियर हो गया होगा भी वास्तविक बीज किसको बोलेंगे, जो रामानुजन जी ने विकसित किया है लैंगिक विधि के द्वारा, उसको आप वास्तविक बीज बोलते हो। अब इसका क्या उपयोग है, कैसे उपयोग करते हैं और क्या है ये, देखिए इसके लाभ भी देखिए। इस बीज की प्रति हेक्टेयर आवश्यकता होती है 100 से 150 ग्राम। हाँ जी, प्रति हेक्टेयर कितनी आवश्यकता होती है, 100 से 150 ग्राम ही प्रति हेक्टेयर बीज पर्याप्त रहता है जी। देखो जी, इसमें दो टर्म आ गई कि नहीं आ गई, या तो ट्रक भर के ले आओ और या जेब में गाल के ले आओ, है कि नहीं बड़ी बात भी। आलू का बीज है, या तो थे ट्रक भर के ले आओ और या जेब में डाल के ले आओ। 100 से 150 ग्राम जो बीज है प्रति हेक्टेयर के लिए पर्याप्त रहता है। कौन सी, जो लैंगिक जनन से विकसित बीज है, किया किसने है, रामानुजन ने। बाकी जो बीज काम में लेते हैं वो कंद ही काम में लेते हैं। कितनी मात्रा, 20 से 25 क्विंटल प्रति हेक्टेयर, 20 से 25 क्विंटल प्रति हेक्टेयर, या टन में पूछे तो 2 से 2.5 टन भी आप इसको बोल सकते हो। क्लियर मामला। इसके कई फायदे हैं, ठीक है। एक तो बीज की मात्रा कम चाहिए, ट्रांसफर में सुविधा रहती है, ट्रांसपोर्ट में, ट्रांसपोर्ट में सुविधा रहती है, आपको बीज भंडारण करना नहीं पड़ता है, भंडारण करना नहीं पड़ता है लंबे समय तक। थोड़ा सा बीज है, आप कैसे भी इसको आप रख सकते हो उचित जगह पे जहां आपके बीज खराब नहीं हो, उचित नमी हो इसके अंदर, जगह भी अच्छी हो। तो इसके लिए क्या है, आपको अलग से इन्वायरमेंट की व्यवस्था करनी पड़ती है। तो मोटी मोटी आपकी बात समझ में आ गई होगी कि TRUE POTATO SEED एक्चुअल में है क्या, है क्या। देखो जी, हाँ जी, TRUE POTATO SEED विकसित करने वाला साइंटिस्ट कौन है, रामानुजन है। अब है क्या, बीज की मात्रा कितनी चाहिए, 100 से 150 ग्राम प्रति हेक्टेयर बीज चाहिए, है ना, 100 से 150 ग्राम। और दूसरी बात करें तो ये लैंगिक विधि से विकसित बीज है जी, लैंगिक विधि से, लैंगिक विधि से विकसित बीज है।
मामला क्लियर। अब कुछ चीजें ध्यान रखना जी, एक ग्राम सीड के अंदर, एक ग्राम सीड के अंदर कम से कम 1500 से 1750 बीज मिलते हैं। एक ग्राम बीज के अंदर कितने मिलते हैं? 1500 से 1750 बीज मिलते हैं जी। अब देखिए, एक तो आप कंद काम में लेते हो और एक ये बीज काम में ले रहे हो, तो आपका जो 20 से 25 क्विंटल बीज है ये आप खाने के अंदर काम में ले सकते हो। क्यों? देखिए इसका सीड का प्रोडक्शन पे इतना ध्यान क्यों दिया गया है जी? विश्व के अंदर चौथी मुख्य खाद्यान्न फसल है। विश्व में फोर्थ नंबर की मुख्य खाद्यान्न फसल, फसलों में आलू का नाम आता है जी। फोर्थ स्टेज पे आती है। पहले पे कौन है? आपकी गेहूं है, मक्का है और आपका धान है, और चौथे पे आता है जी आलू। इसी कारण थोड़ा सा सीड प्रोडक्शन पे इसके ऊपर ज्यादा ध्यान दिया गया है, क्योंकि गेहूं को मुख्य खाद्यान्न में काम में लेते हैं, मक्का को लेते हैं, धान, और चौथी खाद्यान्न कौन सी है? नॉन सीरियल क्रॉप के रूप में इसको खाया जाता है। आपने एक टर्म सुनी होगी कि आयरलैंड के अंदर पछेती झुलसा के कारण 1845 के अंदर एक भयंकर अकाल पड़ गया था और लाखों लोग मारे गए थे। सोचिए, आयरलैंड के अंदर आलू के अंदर बीमारी आई पछेती झुलसा और वहां लोग, लाखों लोग मारे गए। उसका क्या रीजन हो सकता है? रीजन यही है, आप देखिए कि आलू की फसल खत्म होगी और वहां लाखों लोग मारे गए, तो अपने कहीं ना कहीं आइडिया लगा सकते हैं कि किसी देश का, किसी स्थान विशेष का मुख्य खाद्यान्न फसल हो सकती है, इसी वजह से वहां के लोग हैं जो भूखमरी से मर गए जी। मामला क्लियर हो गया कि नहीं हो गया? सेकंड आता है जी seed plot technique. Seed plot technique देखो जी, SEED PLOT TECHNIC विकसित करने वाला जो साइंटिस्ट, साइंटिस्ट है ये है पुष्करनाथ। कौन है जी? पुष्करनाथ है। मामला क्लियर। पुष्करनाथ ने ये आपका 1967 के अंदर विकसित की थी। अब पुष्करनाथ ने किया जाना लोग, देखो भाई हाँ भाई साहब तो क्या कर दियो, TRUE POTATO SEED विकसित कर दियो, जो वास्तव में बीज है आलू को, लैंगिक जनन जी को विकसित है। अब पुष्-, पुष्करनाथ जी आया, अन बोलिया जी मैं भी किन की करांगा, ये बोलिया जी बताओ क्या करोगा, क्या अपनो नाम ही देख लो, काम तकड़ो ही करेगा। पुष्करनाथ को है, पुष्करनाथ नहीं पुष्पा हूं, झुकेगा नहीं साला, झुकेगा नहीं साला। तो ये बोला जी किया माना थी झुकोगा को नहीं, झुकोगा नहीं तो इसको कोई काम करो। तो आ एक क्या करी, SEED PLOT TECHNIC विकसित करी। इस टेक्निक से क्या है, वायरस मुक्त पौधे तैयार किए जाते हैं, वायरस मुक्त पौधे तैयार किए जाते हैं। हाँ भाई, पीछे आपने देखा था कि सबसे बड़ी समस्या क्या आती है, बीज के अंदर वायरस की आती है। बीज है जो अच्छा इसका मिल नहीं पाता आपको, तो ये पुष्करनाथ जी आए, इन्होंने क्या किया, वायरस मुक्त जो बीज है वो तैयार किया था। ठीक है, पीछे आपको मैंने बता दिया था, वीडियो को थोड़ा स्किप करके आप देख सकते हो। तो कब विकसित किया था, उन्नीस सौ सड़सठ के अंदर। तो मोटी मोटी बात क्लियर होगी। अब ये क्या करते हैं, वायरस मुक्त पौधे कैसे तैयार करते हैं? देखिए आलू की जो अपने बुआई करते हैं ये आप करते हो सितंबर से अक्टूबर तक, सितंबर से अक्टूबर तक। और वायरस मुक्त पौधे तैयार कहां किए जाते हैं? ये मैदानी भागों में। कहां किए जाते हैं? मैदानी क्षेत्रों में पौधे तैयार किए जाते हैं या इसका जो बीज है वो तैयार किया जाता है। अब इन्होंने क्या किया कि ऐसा मेथड दे दिया अपने को जिससे अपने मैदानी भागों के अंदर भी वायरस मुक्त पौधे तैयार कर सकते हैं। इसी वजह से इन पुष्पा भाई साहब का या पुष्करनाथ जी का नाम आता है। मामला क्लियर? तो जानकारी कैसी लगी कमेंट करके जरूर बताएं। Thank you.